आज मैं आपका एक पैसा नहीं खर्च होने दूंगा और मैं गारंटी लेता हूं आप English बोलना आप सीख जाओगे। गाइस अधिकतर क्या होता है कि जब भी हम अपने व्हाट्सएप पर किसी भी फ्रेंड से अगर चैट करते हैं, अगर आपका फ्रेंड English में अगर आपको रिप्लाई देता है तो उस समय गाइस यदि आपको English नहीं आता है तो बोरिंग फील होता है। और क्यों नहीं होगा, क्योंकि गाइस English का ज़माना काफ़ी ज़्यादा अभी आगे बढ़ रहा है तेज़ी से। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप घर बैठकर अपने मोबाइल की मदद से आप अपना English का जो बेसिक है वह आप कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। साथ में आप अपने फ्रेंड से यदि व्हाट्सएप पर बात करते हो तो आप English में कैसे रिप्लाई दे सकते हो, इसका भी तरीका आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और मैं आपको ईजी स्टेप बताऊंगा जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो हाय गाइज, मैं हूं आदर्श, आपको Adarsh Kumar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्ले स्टोर ऐप को आपको ओपन कर लेना है। Then उसके बाद आपको सिंपली सर्च बॉक्स में टाइप करना है गूगल ट्रांसलेट। जैसे अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो गूगल ट्रांसलेट आपको टाइप कर देना है। गाइस जब आप गूगल और यहाँ पर गूगल के बाद टी आर ए जब आप टाइप करोगे उसके बाद फर्स्ट ही पेज पर आपको Google translate app का जो लोगो है वह शो करेगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। Then जब आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद यह ऐप को आप ध्यान से देख लेना, यही ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। गाइस यह ऐप के बारे में आप पहले से भी जानते होंगे। गाइस आज मैं यह ऐप का जो सही तरीका है जिससे आप हिंदी से English या दुनिया के किसी भी लैंग्वेज को आप हिंदी में आन सकते हो, English में आन सकते हो, इसका मैं एकदम इजी स्टेप में आपको बताऊंगा। उसके बाद गाइस यदि यह ऐप का अगर बात करें कितना परसेंटेज लोग यह ऐप का यूज करते हैं, तो गाइस यह ऐप का यूज जो है हमारे इंडिया में करीबन करोड़ों लोग करते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि वन बी प्लस इसका डाउनलोडिंग है, करोड़ों लोग यहाँ पर यह ऐप का यूज करते हैं। गाइस अब मैं आपको बताता हूँ, जब आप इसे इंस्टॉल कर लोगे then उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, ओपन करना है। जब आप फर्स्ट टाइम इसे ओपन करोगे तब आपसे अलाउ का परमिशन मांगेगा, तो then आपको क्या करना है, अलाउ का परमिशन दे देना है। उसके बाद ऑटोमेटिक आप इस पेज के, इस ऐप के होम पेज पर आप पहुँच जाओगे। उसके बाद गाइस इसमें हम आपको पहले बता दें कि अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं हिंदी से English में सेलेक्ट किया हूँ। तो सिंपली आपको क्या करना है, जैसे हम आपको एक एग्जांपल देकर बता देते हैं, जैसे हम यहाँ पर लिखते हैं आप कैसे हो, तो चलिए यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ आप कैसे हो। तो जब आप लिख दोगे आप कैसे हो, उसके बाद इसका जो मीनिंग जो है वह आप देख सकते हैं how are you. तो गाइज ये इसका जो मीनिंग जो है how are you English meaning इसका आ चुका है। तो गाइज आप देख सकते हो कि कितना आसान है। आप ऐसे गाइज English का 10 से 12 रोज़ आप बेसिक हिंदी वर्ड आप लिख कर यहाँ पर आप English में आप जान सकते हो, जिससे आपका English का जो बेस है वह काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। उसके बाद गाइज यह ऐप का जो सबसे अच्छा जो मुझे खासियत लगा वह यह लगा गाइस, जैसे कि आप अपने फ्रेंड से व्हाट्सएप पर आप बात करते हो, जैसे आप मान लो कि यहाँ पर मैं किसी फ्रेंड से मैं व्हाट्सएप पर English में मैं चैट कर रहा हूँ, तो गाइस इसमें क्या होता है कि यह जो ऐप है आपके कीपैड में जो है ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि यह जो मेरा मोबाइल का जो कीपैड है इसमें जो है गूगल ट्रांसलेट का लोगो जो है वह ऑलरेडी आ गया है। तो देन आपको क्या करना है, यही आपको लोगो पर एक बार क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करोगे तब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है कि आप यहाँ पर हिंदी में लिखोगे और यहाँ पर टाइपिंग जो है वह इंग्लिश में होगा। जैसे यहाँ पर फिर से मैं लिख कर बता देता हूँ आप कैसे हो, ठीक ना। तो यहाँ पर मैं टाइप कर दिया हूँ आप कैसे हो। तो अभी आप यहाँ पर हिंदी वर्ड देख सकते हो। देन उसके बाद ऊपर में आप इंग्लिश वर्ड देख सकते हैं हाउ आर यू. तो गाइज ये यहाँ पर जो है इंग्लिश वर्ड काफ़ी आसानी से हो जाता है, जिसमें गाइज आप किसी भी फ्रेंड से आप इजी स्टेप में आप इंग्लिश में आप बात कर सकते हो, आप चैट कर सकते हो। देन उसके बाद आप मैं बताता हूँ, जैसे चाइनीज लैंग्वेज हो गया या फिर पंजाबी लैंग्वेज हो गया या फिर बंगाली हो गया। तो गाइज किसी भी लैंग्वेज को आप हिंदी में आप आन सकते हो और उसे इंग्लिश में भी आन सकते हो, आप, आप ट्रांसलेट जो है आप कर सकते हो। कहने का मतलब यह है कि आप इंग्लिश के साथ आप दुनिया के हर एक लैंग्वेज का आप हिंदी और इंग्लिश मीनिंग आप निकाल सकते हो। जैसे कि गाइज अभी आप देख रहे हो स्क्रीन पर मैं इसे हिंदी से यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट किया हूँ। तो सिंपली आपको क्या करना है, इंग्लिश वाले पर एक बार आपको क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको दुनिया के हर एक लैंग्वेज जो है वह आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो जैसे गाइज आप चाहते हो चाइनीज लैंग्वेज को आप हिंदी में आप आना, तो गाइज आप सिंपली आप चाइना चाइनीज पर आप एक बार क्लिक करोगे और वह लैंग्वेज जो है ऑटोमेटिक हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। तो इस तरह से दुनिया का हर एक लैंग्वेज को आप ट्रांसलेट कर सकते हो। तो गाइज यह ऐप में यह मुझे सबसे अच्छा बात लगा। तो गाइज यदि आप चाहते हो इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, या फिर आप जो भी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो, आप पसंद करना चाहते हो, आप अगर चाहते हो कि और मैं आपको कोई ट्रांसलेट ऐप में बताऊं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा, जिससे आप घर बैठकर आप ट्रांसलेशन आप सीख सकते हो, तो गाइज प्लीज़ आप मुझे कमेंट करना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।